Bihar में मानसून का पत्ता साफ हो चुका है और अब धीरे धीरे ठंड की एंट्री हो रही है। राज्य में वर्षा और वज्रपात की जगह अब ठंड को लेकर के चेतावनी जारी होगी। तो इसी के साथ बता दें कि 20 अक्टूबर के बाद से तापमान में गिरावट आएगी। पटना आईएमडी की रिपोर्ट के अनुसार आज राज्य का मौसम पूरी तरह साफ रहेगा और किसी भी जिले में वर्षा की संभावना नहीं है। दिन में धूप तो रात में हल्की ठंड का एहसास होगा। राज्य में न्यूनतम तापमान 24 से 26 डिग्री तो वहीं अधिकतम तापमान 32 से 34 डिग्री के आसपास रहेगा। मौसम विभाग की माने तो 20 अक्टूबर के बाद प्रदेश के तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। अभी राज्य का न्यूनतम तापमान 24 से 26 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 32 से 34 डिग्री सेल्सियस के बीच रह रहा है। अगले चार से पाँच दिनों तक तापमान में कोई खास बदलाव नहीं होगा, लेकिन उसके बाद से धीरे धीरे न्यूनतम और अधिकतम तापमान दोनों में कमी आएगी। पछुआ हवा का असर भी बढ़ेगा और धीरे धीरे ठंड बढ़ेगी। वहीं वर्तमान में राज्य के तापमान में एक से दो डिग्री का उतार चढ़ाव हो रहा है। रविवार की रिपोर्ट के अनुसार राजधानी पटना में दो दशमलव तीन डिग्री की बढ़ोतरी के साथ अधिकतम तापमान तैंतीस दशमलव सात डिग्री तापमान दर्ज किया गया है। आसमान साफ रहा। सबसे अधिक तापमान बेगूसराय में पैंतीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रहा। राज्य में औसत तापमान 32 से 34 डिग्री के करीब रहा। इधर मौसम विभाग की ओर से रविवार की दोपहर जारी रिपोर्ट के अनुसार दक्षिण पूर्वी इलाके के दो जिलों में हल्की बारिश दर्ज की गई है। खगड़िया में 9.9 मिलीमीटर और बांका में एक मिलीमीटर बारिश हुई है। रोहतास में भी बादल बनने के साथ बूंदाबांदी हुई है। तो वहीं वर्षा की इस तरह की परिस्थितियां आगे भी बन सकती है, क्योंकि एक चक्रवाती परिसंचरण का क्षेत्र दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी और इससे सटे हिंद महासागर के पास समुद्र से एक दशमलव पाँच किलोमीटर ऊपर बना हुआ है। इससे राज्य में वर्षा की स्थिति बहुत ज्यादा तो नहीं, लेकिन दक्षिणी पूर्वी इलाकों में चार से पांच दिनों के बाद बहुत हल्की वर्षा का पूर्वानुमान है। तो वहीं दिन में हल्की धूप और रात में हल्की ठंडक के साथ बिहार के लोग शरद ऋतु का स्वागत करने के लिए तैयार हैं।